हेलो गाइस, राधे राधे जी, मैं हूं प्रियंका ढल। मेरे चैनल VegFoodLover में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी और मटर की सब्जी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए पत्ता गोभी और मटर की सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। ये ले लिया हमने मटर, हमने फ्रेश मटर लिए थे हरे, एक किलो मटर लिए थे जिसमें से ये निकले हैं। एक ले लिया हमने पत्ता गोभी, वन टी टीस्पून ले लिया है हमने red chilli powder, one teaspoon ले लिया है हल्दी पाउडर, दो चॉप किए हुए टमाटर ले लिया है हमने, दो टीस्पून लेंगे नमक, पांच हरी मिर्च को हमने चॉप कर लिया है, वन टीस्पून लेंगे जीरा। ये हमने सारा सामान ले लिया। अब हम काटेंगे। ये थोड़ा सा ऑयल ले लिया हमने, हमने लिया सरसों का ऑयल, जो आपको अच्छा लगता है आप वो ले सकते हैं। हम अब Cabbage को यानी पत्ता गोभी को काटेंगे। इस कटर से हम काट रहे हैं, आप चाहे तो चा, चाकू से भी काट सकते हैं। इसे ऐसे काट लेंगे, छोटा बड़ा आप अपने आकार से काट सकते हैं। ये हमने सारा पत्ता गोभी काट ली है। हमने एक कढ़ाई ले लिया, उसमें सरसों का ऑयल डाल के उसे गर्म कर लिया है। उसमें जीरा डाल देंगे, जीरा को हल्का ब्राउन करेंगे थोड़ा सा। ये हमारा जीरा हो गया थोड़ा सा ब्राउन। उसमें हम डालेंगे हम हरी मिर्च, जो हमने चॉप की हुई हरी मिर्च ली थी वो डाल देंगे। चॉप किया और जो टमाटर लिया था वो भी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे जो हमने मसाले लिए थे वो डालेंगे। पहले डाल देंगे हम हल्दी, हल्दी डाल दिया इसमें। अब इसमें नमक डाल देंगे, फिर रेड चिल्ली पाउडर डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे स्लो गैस पर पकाएंगे और धीरे-धीरे इसे सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। जब तक ये हमारे जो टमाटर है सॉफ्ट होंगे। ये देखिए हमारे जो टमाटर है वो सॉफ्ट होने हो गए हैं पहले से। ये हमारे सॉफ्ट होने तक ये पका लिया हमने टमाटर को। अब इसमें हम जो मटर है वो डाल देंगे। हमने फ्रेश मटर लिए थे, आप फ्रोजन मटर भी ले सकते हैं।
इसको मिक्स कर देंगे मटर को। कोई कोई ये प्याज वाली सब्ज़ी बनाते हैं और लहसुन प्याज डाल के। हमने ये लहसुन प्याज के बिना बनाई है। लहसुन प्याज के बिना भी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है ये सब्ज़ी। अब जो Cabbage है यानी पत्ता गोभी है वो भी डाल देंगे। लहसुन प्याज के बिना भी बहुत अच्छी और टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये। सिर्फ टमाटर और हरी मिर्च से। धनिया पाउडर तो इसमें अच्छा नहीं लगता इसलिए नहीं डालेंगे। अब इससे अच्छे से मिक्स कर देंगे सब्जी को। ये बहुत ही जल्दी सब्जी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए अच्छे से हम मिक्स कर देंगे इसको। पत्ता गोभी और मटर जो हमारे मसाले हैं अच्छे से मिक्स हो गए हैं। देखिए मिक्स हो गया है। अब इसमें हम ढक के थोड़ी देर स्लो गैस पर इसे पकाएंगे। ये पाँच मिनट हमने पकाया है। अब इसे हम देखेंगे। ये देखिए हमारे जो पत्ता गोभी है वो सॉफ्ट हो गया है। सॉफ्ट होने के बाद ये बिल्कुल कम हो जाती है। हिलाया हमने अच्छे से इसको। पहले ये फ्लफ़ी लग रही थी बंद गोभी, अब ये थोड़ी सी कम लग रही है ताकि ये बन गई है। इसे अच्छे से हिला दिया है हमने। यानी जो इसमें थोड़ा बहुत पानी वगैरह होता है, पहले तो ढक्कन लगा के इसे बनाना है और फिर ढक्कन उतार के इसे पकाना है ताकि जो इसमें पानी होता है वो अच्छे से सूख जाए और सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए हमारी ये सब्ज़ी बन गई है। कितना प्यारा सा कलर आया है और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप भी अपने घर पर ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखें। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ Comment करके ज़रूर बताएं और आप ये भी बताएं कि आपके लिए आपके लिए न्यू न्यू रेसिपी कौन सी हम बनाएं। ये लहसुन प्याज के बिना सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। कोई कोई लोग इसे लहसुन प्याज डाल के बनाते हैं, तो आप वैसे भी बना सकते हैं और हमें लहसुन प्याज के बिना ही अच्छी लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। हमारे फेसबुक चैनल को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को भी Subscribe कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे कि हमारे जो वीडियो की नोटिफिकेशन है आपको सबसे पहले मिले। पत्ता गोभी और मटर की सब्जी को आप चपाती, परांठे, नान और चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और Subscribe भी कीजिए और बेल आइकन के बटन को भी दबाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे जी। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन गई है। आप भी खा, ये देखने में तो बहुत ही अच्छी लग रही है और खाने में तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा है, इसलिए आप भी ट्राई करके ज़रूर देखें। तब तक के लिए टेक केयर। राधे राधे जी। Thanks for watching. Bye.